हेलो दोस्तों, very very welcome to IFAS, आप सभी का स्वागत है। तो स्टूडेंट्स, आज का जो हमारा टॉपिक है आप सभी को स्क्रीन पे बहुत अच्छी तरीके से दिख रहा होगा, high weightage and easy topics. तो CSIR NET December 2024 के एग्जाम को अगर आप लोग टारगेट कर रहे हो और इस टारगेट्स में आप लोगों की सोच है कि मुझे वो टॉपिक्स देखने हैं जिनका इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है, क्योंकि उनके हर एग्जाम में क्वेश्चन मिलेंगे, लेकिन ऐसा भी है कि वो टॉपिक सबसे इजी भी हो। तो अगर मैं ओवरऑल सारा का सारा सिलेबस देखने जाऊं, जिसमें आता है रियल एनालिसिस, जिसमें आता है कॉम्प्लेक्स एनालिसिस, जिसमें आता है linear algebra, abstract algebra, metric spaces and topology and applied mathematics. तो ओवरऑल सारा सिलेबस अगर हम लोग देखेंगे तो मैं ये नहीं बोलूंगा कि ये स्टूडेंट 50 टॉपिक्स है, ये 30 टॉपिक्स है, मैं बहुत कम टॉपिक्स दूंगा, लेकिन ऑफकोर्स वो उतने ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे, उतने ही ज्यादा इंटरेस्टिंग होंगे। कैसे? आप लोगों को उतनी खुशी भी होगी जब आप वो टॉपिक्स को सुनेंगे, क्योंकि अगर मैं वो टॉपिक्स आप लोगों को दिखा दूं तो अगर आप एक से दो, ज्यादा से ज्यादा दो लेक्चर और कम से कम एक लेक्चर में ही आप वो टॉपिक्स को फिनिश कर पाएंगे, उसके क्वेश्चंस की प्रैक्टिस को कर पाएंगे और इंपॉर्टेंटली आप रिसेंट के CSIR NET exams लोगे, जो CSIR NET आप देख सकते हैं जून 2020 और उसके पीछे आप देखोगे दिसंबर वाला, जून वाला 23 का है, फिफ्थ सितंबर 22 का है, और चाहे तो उसके भी दो तीन एग्जाम्स पीछे पेपर्स के ले लो और वो सारे पेपर्स में उन टॉपिक्स के क्वेश्चंस देख ले। मैं दावे के साथ बोल सकता हूं हर टॉपिक से क्वेश्चन आया हुआ है जो टॉपिक्स मैं आज आपके सामने दे रहा हूं, और हर टॉपिक से जो क्वेश्चन आया है वो क्वेश्चन शायद CSIR NET exam का सबसे आसान टाइप वाला वो क्वेश्चन है। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं और जानते हैं सारे के सारे वो टॉपिक्स जो सबसे आसान टॉपिक्स है। देखिए, सबसे पहला टॉपिक्स जो कि आप सेट थ्योरी एंड काउंटेबिलिटी से पढ़ते हो, स्टूडेंट्स को पता होगा काउंटेबल अनकाउंटेबल सेट्स। और इस टॉपिक को मैं जैसे कि लाइव बैच में भी पढ़ा दूं, मैक्सिमम दो से ढाई लेक्चर में मेरा ये पूरा टॉपिक फिनिश्ड हो जाता है और उसी के साथ साथ इसके सारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस भी हो जाती है, सारी थ्योरी हो जाती है, रिजल्ट्स हो जाते हैं, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हो जाती है, सारी चीजें हमारी दो से ढाई लेक्चर में कंप्लीट हो जाती है। और इस टॉपिक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर जरा आप देख लो, आपको पता चल जाएगा कितने आसान से भी आसान क्वेश्चंस आपके इस टॉपिक से निकलेंगे। दूसरा टॉपिक, दूसरा जो है हमारा, वो अगर हम क्वेश्चन अगर देखने जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा limit superior and limit inferior of sequence. अब बात तो सिचुएशन अब इस हालात में पहुंच चुकी है कि कभी-कभी एग्जाम में इसी एक टॉपिक के दो-दो क्वेश्चन दिखने को मिलते हैं।
और क्वेश्चन में एक ही रिजल्ट है जो बार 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 आप लोगों को यूज करना है। कौन सा है? Limit superior of a n is equals to supremum of limit point of a n and limit inferior of a n is infimum of limit point of a n. तो वही रिजल्ट बार बार यूज कर लो, या फिर लिमिट सुपीरियर लिमिट इंफीरियर की जो प्रॉपर्टीज है वो प्रॉपर्टीज डाल दो। मोस्ट ऑफ द टाइम वहां पे minus one to the power n काम में आता है, तो उसके हेल्प से आप लोग एग्जाम्पल सॉल्व कर सकते हो। और अगर मैं बता दूं, ये टॉपिक हमारे लाइव बैच का सिर्फ एक लेक्चर का टॉपिक है और इस टॉपिक से 100% क्वेश्चन भी निकल के आता है, जो कि सॉल्व होने के लिए सबसे आसान टॉपिक्स में से एक है। उसके बाद next one power series. Most of the time आपको पावर सीरीज का क्वेश्चन मिलेगा और ये क्वेश्चन इंटरेस्टिंगली ऐसा है ना कि इसमें बहुत घुमा फिरा के पूछने के लिए ही कुछ है नहीं। आप अगर देखने जाओगे आपको या तो रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस पूछेंगे या फिर इंटरवल ऑफ कन्वर्जेंस पूछेंगे। रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस और इंटरवल ऑफ कन्वर्जेंस ये दोनों अगर आप लोग निकालने के लिए भी जा रहे हो तो सबसे आसान मेथड से जो दो तीन रिजल्ट है, कोशीज रूट टेस्ट है, कोशीज हाडमास टेस्ट है, उनके लिमिट सुपीरियर लेके चेक कर सकते हैं अगर लिमिट एग्जिस्ट नहीं हो रहा है तो वही। और इंटरवल ऑफ कन्वर्जेंस के लिए रेडियस ऑफ कन्वर्जेंस निकाल दो और उन्हीं पॉइंट्स के एंड पॉइंट्स को चेक कर लो, और वही रिजल्ट से कभी x to the power k n आता है तो कभी x to the power n by k आता है। तो ये चीजें अगर आप लोग कर लेते हो स्टूडेंट्स तो आपको एक ही लेक्चर में सारा पावर सीरीज का कंटेंट मिलेगा और ये सारा का सारा जो कंटेंट है इस कंटेंट से आपका क्वेश्चन भी फॉर श्योर सॉल्व हो जाएगा। इसके बाद जरा चलते हैं कैलकुलस में। यूजुअली स्टूडेंट को तो कैलकुलस पसंद होता नहीं है, लेकिन कैलकुलस में अगर आप लोग देखोगे तो यूनिफॉर्म कंटिन्यूटी का जो क्वेश्चन होता है, जो एक क्वेश्चन 100% हर एग्जाम में मिलता है, वो क्वेश्चन कैलकुलस का तो सबसे आसान क्वेश्चन होता है। इनफैक्ट रियल एनालिसिस का भी one of the most easy question आप लोगों को मिलेगा। इसके रिजल्ट्स की अगर बात कर ले, अगेन <coughs> एक ही लेक्चर में आपका सारा का सारा यूनिफॉर्म कंटिन्यूटी का जो कोर्स है, जो टॉपिक है, वो फिनिश्ड हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे आसान टाइप से आप लोग एग्जाम्पल की सॉल्व कर सकते हो और वही सबसे डिफिकल्ट लेवल के क्वेश्चंस भी आपको उसी लेक्चर से सॉल्व कर सकते हो। तो अगर कोई भी स्टूडेंट है जिस स्टूडेंट को प्रिपरेशन करना है तो ये चार टॉपिक्स कम से कम रियल एनालिसिस के तो काफी जरूरी है। अब उसके बाद यूनिफॉर्म कंटिन्यूटी के बाद मैं जाता हूं लीनियर अलजेब्रा में। लीनियर अलजेब्रा में एक क्वेश्चन में और बता सकता हूं, जैसे कि यहां पर आप देखोगे diagonalisation and minimal polynomial, theory बहुत कम है, कभी-कभी क्वेश्चन इसका डिफिकल्ट भी निकला है। मैं ऐसा नहीं बोलूंगा कि 100% हर टाइम पे क्वेश्चन इजी निकलेगा। डायगोनलाइजेशन का अगर क्वेश्चन निकल रहा है तो वो आसान ही होता है most of the time. Minimal polynomial में क्वेश्चन आपको थोड़ा बहुत घुमा फिरा के पूछते हैं।
लेकिन इसमें एक और टॉपिक है जो कि है मैट्राइसिस का। मैट्राइसिस का क्वेश्चन भी बहुत बार स्टूडेंट्स बहुत बार आसान होता है। एक क्वेश्चन नहीं होता, दो से तीन क्वेश्चन मैट्राइसिस के होते हैं, जिसमें भाई एक क्वेश्चन बड़े आराम से आप लोग डील कर सकते हैं। एक क्वेश्चन बेसिस एंड डायमेंशन का भी होता है, कुछ स्टूडेंट्स को ये टॉपिक डिफिकल्ट लगता है, लेकिन आपने विकास सर ने पढ़ाया हुआ कंटेंट, चंदन सर ने पढ़ाया हुआ कंटेंट एक बार पढ़ लिया बेसिस एंड डायमेंशन का, तो आपको ज्यादा पेन पेपर यूज करने की जरूरत नहीं पड़ती। आप बड़े आराम से इस टाइप के क्वेश्चन को डील करते हो और क्वेश्चन को सॉल्व भी कर पाओगे। इसके बाद अलजेब्रा में मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूं जो कि है इररिड्यूसिबिलिटी ऑफ पॉलिनोमियल। हालांकि सोलोस थ्योरम के ऊपर भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, एसएन ग्रुप स्पेशली उस ग्रुप को रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं। उसके अलावा नंबर थ्री से आजकल ग्रुप थ्री से भी ज्यादा क्वेश्चन पूछने लगे। तो अलग अलग फैक्टर्स है जिसमें से इररिड्यूसिबिलिटी क्राइटेरिया का जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन सबसे आसान टाइप का क्वेश्चन माना जाता है अलजेब्रा में, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आप देख सकते हैं। अगर मैं पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन को देखने जाऊं तो पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन में Cauchy problem is one of the most important as well as easy topic, okay. और पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन में एक और टॉपिक है जो ओवरऑल अगेन बहुत ज्यादा इजी है, जो कि है classification of second order partial differential equation. इसके ऊपर भी आपको चार टाइप्स का होता है, ठीक है। इलिप्स है कि नहीं, हाइपरबोला है कि नहीं, पैराबोला है कि नहीं, ऐसी वाली चीजें सिंपल सी पूछी जाती है। और एक और जो कि लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम, एक्चुअली ये टॉपिक जो है स्टैटिस्टिक्स का है, लेकिन मैं इसमें भी बता दूं most of the time, most of the time आपको बेसिक सा लीनियर प्रोग्रामिंग प्रॉब्लम का क्वेश्चन पूछा जाता है जो कि सॉल्व होने लायक है। ऑप्टिमम सॉल्यूशन निकालने के लिए बोलेंगे, मैक्सिमम मिनिमम किस पॉइंट पे निकालने के लिए बोलेंगे, ड्यूअल प्रॉब्लम बोलेंगे, इससे ज्यादा और कुछ वहां पर नहीं पूछा जाता। तो अगर किसी भी स्टूडेंट्स को मार्को चेन भी एक टॉपिक है जहां से आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट्स ये तो दस टॉपिक्स है जिन दस टॉपिक्स को मैंने दिया हुआ है। इससे भी ज्यादा टॉपिक्स चाहिए होंगे तो मैंने एक और वीडियो बनाई जिसमें मैंने टॉप थर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है उसको डाला हुआ है। उसमें से कुछ टॉपिक्स मैंने इस वजह से निकाले हैं क्योंकि वहां से क्वेश्चन कभी-कभी डिफिकल्ट आते, कभी-कभी आसान आते। हालांकि आप कॉम्प्लेक्स एनालिसिस के ऑलमोस्ट सारे टॉपिक्स ले लोगे, सारे टॉपिक्स आसान टाइप्स के ही है, तो मैंने उसमें से ज्यादा कुछ इंक्लूड नहीं किया, लेकिन बाकी जो चीजें हैं आप लोग इसके ऊपर बिल्कुल बहुत अच्छी तरीके से फोकस कर सकते हो। और डियर स्टूडेंट मैं दावे के साथ बोल सकता हूं इन दस टॉपिक्स के दस क्वेश्चन मिनिमम आपके हर एग्जाम में होंगे। और ये ओवरऑल सारा जो सिलेबस है मैक्सिमम फिफ्टीन लेक्चर्स में आपका लाइव बैच में IFAS के कवर भी होता है। इसमें से मान के चलिए पांच टॉपिक्स क्वेश्चन जो है वो पार्ट बी के हैं, पांच क्वेश्चन जो है पार्ट सी के हैं, तो लगभग वो twenty three to twenty five marks का, मतलब आपका यहां पर थर्टी एट मार्क्स का जो सिलेबस है सिर्फ और सिर्फ फिफ्टीन लेक्चर्स में है।
तो इससे बेहतरीन आप लोगों को क्या चाहिए होगा? तो डियर स्टूडेंट्स, उसके साथ साथ आप यहां पर देखोगे IFAS का जो लर्न फ्री का सेक्शन है, जिस लर्न फ्री के सेक्शन में आप लोगों को बहुत सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर यहां पे देख रहे हो तो आप 100 दिखाई दे रहा है, लेकिन एक्चुअल में 175 प्लस है। बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों को यहां पर दिखाई देंगे, बहुत सारे क्वेश्चंस पेपर दिखाई देंगे। मैंने एक वीडियो भी बनाई है जिसमें मैंने मेंशन भी किया था कि 13,000 से भी ज्यादा क्वेश्चंस जो है आपके IFAS के लर्न फ्री में पीवाईक्यू के क्वेश्चंस पड़े हुए हैं। क्या सिर्फ इतने ही क्वेश्चन है? जी बिल्कुल नहीं, आपको unit wise, topic wise and mock test, हमारे 4 यूनिट सिलेबस के हैं तो चारों यूनिट के 4 टेस्ट, टॉपिक वाइज में रियल की, लीनियर की, कॉम्प्लेक्स की, अब्स्ट्रैक्ट की, मैट्रिक्स स्पेस टोपोलॉजी, ओडी, पीडी, हर एक की अलग-अलग टेस्ट है। सीओवी एनए और आपके साथ लीनियर इंटीग्रल इक्वेशन, ये तीनों की एक टेस्ट है और एंड में स्टैटिस्टिक्स की भी एक टेस्ट है। ऐसे लगभग 8 से 9 टेस्ट आपके यूनिट वाइज और टॉपिक वाइज दोनों मिला के अगर देखेंगे तो 12 से 13 टेस्ट है और मॉक टेस्ट भी अलग है और ये सारे के सारे फ्री है। इसके लिए आपको एक रुपया भी पे नहीं करना है। तो आज ही www.ifsonline.com पे जाइएगा, वहां पे लॉगिन सिंपल रजिस्टर्ड कर दीजिएगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आप लोग उस टेस्ट को अच्छी तरीके से दे सकते हैं और सिर्फ टेस्ट ही क्यों, आप ईयर वाइज कट ऑफ देख सकते हैं, आप टॉपिक वाइज पेपर एनालिसिस देख सकते हैं, आप एग्जाम के पैटर्न है, सिलेबस है, इंपॉर्टेंट डेट्स है, ये सारी चीजें देख सकते हैं और बहुत सारी चीजें जो IFAS के लर्न फ्री के सेक्शन में आप लोगों को मिलेगा। अगर कोई स्टूडेंट है जिसको हमारे बैच में एनरोल करना है, जैसे मैंने पहले भी बताया कि सिर्फ और सिर्फ 15 क्वेश्चन जो है, सॉरी 15 लेक्चर्स में आपके लगभग 10 क्वेश्चन जो है वो कवर हो रहा है। तो यही लाइव बैच में अगर आप लोगों को एनरोल करना है तो हमारे लाइव बैच ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी है और हमारे ये जो लाइव बैच है जो कि लगभग सिक्सटीन ऑफ सितंबर से स्टार्ट हो चुके हैं, 3 से 4 लेक्चर हो चुके हैं। लीनियर अलजेब्रा का कोर्स इसमें पढ़ाया जा रहा है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट कोर्स है CSIR NET December 2024 के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो इसके ऊपर आपको फ्लैट 30% ऑफ भी मिल रहा है। IFAS 30 प्रोमो कोड आप लोगों को यूज करना है। इस प्रोमो कोड के साथ आप इस बैच में एनरोल कर सकते हो और अपनी प्रिपरेशन को कई गुना ज्यादा आप उसको बेहतर बना सकते हो। जिन स्टूडेंट्स ने रिसेंटली CSIR NET जुलाई 2024 का एग्जाम दिया है, उनको अगर आपने रैंक के बारे में अपनी जेआरएफ होगी कि नहीं, और अगर हो रही है तो किस रैंक से होगी, एलएस किस रैंक से होगी, अगर ये चीजें जाननी है तो ऑफकोर्स इन चीजों के लिए आप लोग हमारा जो IFAS का रैंक प्रेडिक्टर है जो आप लोगों को यहां पर दिख रहा है, हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओगे, सिंपली रजिस्टर्ड कर लोगे तो ये रैंक प्रेडिक्टर में आप लोगों को अपना सिंपल सा बेसिक सी डिटेल डालनी है, आपका रिजल्ट जो है वो रिजल्ट की इंफॉर्मेशन डालनी है। आपको हमारा रैंक प्रेडिक्टर बता देगा कि किस तरीके से आपकी रैंक आ सकती है, कितनी रैंक आ सकती है। ठीक है स्टूडेंट्स, सो आज ही हमारा जो IFAS का ऐप है उसको डाउनलोड कर लीजिएगा, रजिस्टर्ड कर लीजिएगा, क्योंकि IFAS मतलब रिजल्ट। आप लोगों को दिख रहा होगा CSIR NET December 2023 में लगभग 1200 से भी ज्यादा स्टूडेंट्स क्वालिफाई हुए। तो इस टाइम अब आपकी बारी है, जून का रिजल्ट जैसे आता है हम वो भी बता देंगे। इस टाइम दिसंबर 2024 में आपकी बारी है, आपको अपना सबसे बेस्ट देना है और रिजल्ट को लेकर आना है। ठीक है students, so all the very best and happy learning. Thank you.